Hello everyone, welcome to the new lesson on the course which is about the development of class 10th economics. This course is presented by me Lovely Kumari. You can read more me from here. You can also rate, review, recommended and share the lesson if you liking them. You can also subscribe Crash Foundation. तो हम लोग अपना लेसन शुरू करते हैं Development. हम लोगों ने कल देख लिया था कि Development का मतलब क्या होता है। Development का मतलब विकास होता है। कल हम लोगों ने इसका इंट्रोडक्शन पार्ट देखा था, इसमें कौन से कौन से टाइप का क्वेश्चन आता है ये हम लोगों ने देखा था। और ये भी देखा था कि economics जो होता है वो सिर्फ economics नहीं है, वो हिस्ट्री से भी रिलेटेड है, सिविक्स से भी रिलेटेड है। कैसे हमारे पूर्वज, कैसे हमारे पास्ट के जो लोग थे उनके लिए Development का कुछ आधार होता था, अभी हम लोग के लिए Development का कुछ आधार है। तो ये सब हम लोग कल देख चुके थे। और भी कल हम लोग देखे थे ये एक टेबल 1.1 हम लोग कल फिलअप किए थे, जिससे हम लोग को पता चल गया था कि डिफरेंट डिफरेंट पर्सन लोग के लिए Development का जो गोल है वो डिफरेंट होता है। अभी हम लोग यहाँ पे कल देखिए हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल लिए थे, तो जिससे जितने भी पर्सन थे सबके लिए, जितने भी पर्सन है यहाँ पे सबके लिए Development का जो गोल है, आस्पेक्ट है, इच्छा है, आकांक्षा है, सबके लिए अलग-अलग है। तो ये सब कल एग्जाम्पल हम लोग देख चुके थे अच्छे से। आप लोग एक बार मेरे पढ़ाने के बाद एक बार NCERT book read जरूर करिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा। हर एक टॉपिक, हर एक चीज़ क्लियर अच्छे से होगा, हर एक चीज़ कहीं पे भी आप लोग फंसिएगा नहीं। और हम लोग एक चीज़ देखे थे कि ज़रूरी नहीं है कि कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ किसी के लिए अगर Development है तो वो दूसरे के लिए भी Development हो, ज़रूरी नहीं है। अगर कोई चीज़ किसी के लिए Development है तो कोई चीज़, वही चीज़, सेम चीज़ किसी के लिए डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है। तो ये भी कल हम लोग देख चुके थे। फिर इनकम एंड अदर गोल्स भी देखे थे कि इनकम कोई चीज़, सिर्फ इनकम ही सब चीज़ नहीं होता है लाइफ को जीने के लिए, इनकम के अलावा भी बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो कि लाइफ को जीने के लिए ज़रूरी है, जैसे कि रिस्पेक्ट, इक्वल ट्रीटमेंट हो, फ्रीडम मिले, सिक्योरिटी हो। तो ये इनकम के अलावा भी बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो कि लाइफ को जीने के लिए ये सब चीज़ भी ज़रूरी है। तो आज हम लोग, कल हम लोग दो एग्जाम्पल भी लिए थे, आज हम लोग को पढ़ना है National Development। तो हम लोग शुरू करते हैं अपना chapter. If as we have seen above individuals seek different goal then, uh, then their nation of national development is also likely to be different. Discuss among yourself on what India, uh, what India should do for development. देखिए क्या, जैसे कि हमने ऊपर देखा था, जो भी हम लोग ऊपर देखे थे, तो जिससे ऊपर जितना भी एग्जाम्पल, जितना भी चीज़ हम लोग पढ़े, उससे क्या पता चला कि डिफरेंट डिफरेंट पर्सन के लिए जो Development का गोल है वो डिफरेंट है। ये आप अपने क्लासरूम में भी बैठ करके देख सकते हैं कि क्लासरूम में अगर कोई टॉपिक ही लेते या फिर Development को ही लेकर के अगर सबसे विचार लिया जाए, सबसे थॉट लिया जाए, ओपिनियन लिया जाए, तो सब, सबका थॉट जो है वो अलग-अलग रहेगा। किसी किसी का सिमिलर रहेगा और लेकिन सबका सिमिलर नहीं होगा। जैसे आप खुद ही Development को लेकर के कुछ सोचना शुरू करिए, कुछ थॉट सोचना शुरू करिए, विचार करिए, तो आपके मन में भी बहुत सारा चीज़ आएगा। तो उसी तरीके से अगर क्लास में बैठ करके इस चीज़ को डिस्कस किया जाए तो फिर देखिएगा सबका जो जब थॉट लीजिएगा, सबका जब विचार लीजिएगा, तो सबका थॉट देश के लिए अलग-अलग रहेगा, सबका Development का मीन जो है वो अलग-अलग रहेगा।
कोई कोई कुछ और चाहेगा अपने लिए Development का मीनिंग, कोई कुछ और चाहेगा कि मेरे को ये Development मिले, मेरे को ये Development, मेरे को ये फ्रीडम मिले। तो जो जिसके पास जितना चीज़ है उससे ज़्यादा चीज़ चाहता है। लेकिन ये सब सबका जो विचार रहता है वो क्या जितना भी, जैसे आपके क्लास में मान लीजिए थर्टी स्टूडेंट हो तो थर्टी स्टूडेंट जो है अपना विचार देते हैं, तो मान लीजिए उसमें से पाँच दस का विचार जो है वो सेम हो, एक सबका जो विचार मिलता जुलता हो, लेकिन बाकी जो बीस लोग हैं क्या सबका जो थॉट है वो नहीं, जिसका थॉट नहीं मिल रहा है तो क्या सबको जो है वो इक्वली इम्पॉर्टेंट दिया जाता है, सबका थॉट जो है वो सबका थॉट को इक्वली इम्पोर्टेंस दिया जाता है, इस टाइप का क्वेश्चन। या फिर उस अगर नहीं दिया जाता तो कैसे डिसीजन लिया जाता है। देखिए सबका थॉट अलग अलग है तो किसका थॉट को मतलब कि हम लोग डोमेन मानेंगे, किसका मतलब कि किसी का थॉट को अगर मान लीजिए अच्छा मान करके देश के लिए लागू कर दिया जाता है और किसी के लिए नहीं, तब तो ये डिस्क्रिमिनेशन हो गया ना। तो कैसे इसका जो है निर्णय लिया जाता है, क्या किया जाता है, कैसे कोई भी चीज़ अगर कोई भी थॉट अगर सब लोग दिया है तो कैसे उसका निर्णय लिया जाएगा, तो यही सब चीज़ अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। आ, पहले एक एग्जांपल ले लेते हैं, लेट्स वर्क दिस आउट. पहले ये एक जो एग्जांपल है इसको अच्छे से देख लीजिए। Look at the picture on the right, what should be the development goal for such an area. देखिए यहाँ पे जो राइट साइड में जो ये पिक्चर दिख रहा है आप लोगों को, इस यहाँ जो क्षेत्र है इसको देखिए, यहाँ पे what should be development goal for such an area, इस एरिया में क्या Development का गोल होगा। तो आप लोग इस पिक्चर को थोड़ा अच्छे से देखिएगा, ये नहीं कि बड़ा सा बिल्डिंग देख रहा है बस इसको देख करके छोड़ दिए। नीचे भी देखिए इसको, इस पिक्चर को अच्छे से मैं जूम कर देती हूँ। देखिए नीचे जो है बहुत सारा झोपड़ी वगैरह है, गांव जैसा एरिया लग रहा है नीचे से देख करके, लेकिन अगर आप ऐसे पिक्चर देखते हैं तो लगेगा कि ये कोई शहर का पिक्चर है। तो अच्छे से पिक्चर को देखिए, नीचे देखिए बहुत सारा झोपड़ी है, छोटा मोटा घर है नीचे। तो देखिए जो छोटा मोटा घर है जिसका वो क्या चाहेगा कि मेरा भी घर जो है अच्छा खासा सीमेंटेड घर हो, ये भी कच्चा हाउस है तो ये भी चाहेगा। इसके लिए Development क्या होगा कि मेरे पास भी पक्का हाउस रहता ताकि बारिश वगैरह आता है तो घर से जो पानी गिरते रहता है तो ये सब ना हो। तो देखिए इसको भी, इस पिक्चर को अगर आप अच्छे से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे क्या Development ये लोग चाहता है, इन लोग का क्या गोल है Development को लेकर के। Read this newspaper report and answer the questions that follow. देखिए यहाँ पे एक न्यूज़पेपर का एक आर्टिकल छपा है जिसको आप लोग को पढ़ना है और इसका नीचे कुछ क्वेश्चन दिया गया है, देख लीजिए, उसका आंसर करना है। तो पहले हम लोग इसको रीड कर लेते हैं। A vessel dumped 500 tons of liquid toxic wastes into open air dumps in a city and in the surrounding sea. This happen in a city called। देखिए ये एक शहर जो है, या जो नाम दिया गया है शहर का, एक सेकेंड, यहाँ पे जो शहर का नाम दिया गया है ये कहाँ है, अफ्रीका में। इस बात को एकदम अच्छे से याद कर लेना है कि ये जो शहर का नाम दिया गया है वो अफ्रीका में है। अब शहर का नाम क्या है, अबिजदान शहर, अबिजदान, ये जो शहर का नाम है वो अबिजदान है। और देखिए Ivory Coast, Abidjan in Ivory Coast, जो कि कहाँ है, अफ्रीका में है। इस बात को ध्यान दीजिएगा।
The famous कहाँ गया, the fumes from the highly toxic waste caused nausea, skin rashes, fainting, diarrhoea etcetera. After a month seven persons were dead, twenty in hospital and twenty six thousand treated for symptoms of poisoning. A multinational company dealing in petroleum and metals had contracted a local company of a Lowry Lowry Coast to dispose the toxic waste from its ship. देखिए अब इसका समझ लेते हैं हिंदी क्या है। एक जहाज जिसमें 500 टन 500 टन लिक्विड टॉक्सिक वेस्ट है, liquid toxic waste, liquid toxic waste जो कि जहरीला होता है। टॉक्सिक मतलब जहरीला हो गया, जहरीला वेस्ट प्रोडक्ट है, वेस्ट मटेरियल है, ठीक है। जैसे कि एयर वगैरह से जो भी वेस्ट मटेरियल निकलता है, लिक्विड टॉक्सिक वेस्ट है यहाँ पे जनरली, ठीक है। जो कि एक शहर का खुले घर, अस्पताल, समुद्र में डाल दिया जाता है। जहाँ पे खुला है समुद्र, समुद्र है, अस्पताल है, वहीं पे ये इसका जो कूड़ा कचरा जो है, ये जो वेस्ट है, लिक्विड टॉक्सिक वेस्ट जो है वो डाल दिया जाता है। और ये कहाँ पे हो रहा है? अफ्रीका में एक शहर है अबिस्तान, अबिस्तान शहर है, वहाँ पे ये हो रहा है, ठीक है। देखिए अब यहाँ से जो बहुत सारा, देखिए यहाँ से जो यहाँ से जो धुआं निकल रहा है, धुआं निकलता है या फिर उससे जो लोग वहाँ के जो लोग हैं उसको बहुत सारा बीमारी हो हो जा रहा है। जैसे चमड़ी में ददोरे, ददोरे कहने का मतलब जो रैशेस होता है, ठीक है, रैशेस का हिंदी ददोरे होता है। तो चमड़ी में रैशेस आ जाना, बेहोश होना, दस्त लगना, ये सब चीज़ जो है वो बीमारी हो जा रहा है वहाँ के लोग को। किस चीज़ से? तो ये जो लिक्विड टॉक्सिक वेस्ट जो वहाँ पे फेंका गया है इस वजह से। और इसमें सात लोग मारे भी गए हैं, बीस लोग जो है अस्पताल में भर्ती हुए हैं और छब्बीस हज़ार लोग का इलाज किया गया है क्योंकि इसका सिम्टम्स दिख रहा था, जैसे डायरिया, फेंटिंग, ये सब चीज़। तो ये छब्बीस हज़ार लोग का वहाँ पे इलाज हुआ है। तो पेट्रोल पेट्रोल हो गया, धातु संबंधित जो भी बहुराष्ट्रीय कंपनी है, जैसे आइवरी कोस्ट एक स्थानीय कंपनी है, यहाँ का जो भी जहरीला पदार्थ जहाज से निकलने वाला जो भी जहरीला पदार्थ था उसको ये जो है ठेका दिया गया था। तो देखिए यहाँ पे जो है जिसको ठेका दिया गया था उसको तो फ़ायदा हुआ क्योंकि वो तो कचरा फेंक दिया तो उसको तो पैसा मिला होगा इस चीज़ के लिए, तो उसको फ़ायदा हुआ। लेकिन वहाँ पे जो लोग बीमार पड़ रहे हैं, जो लोग मर रहे हैं, तो उन लोग के लिए क्या, उन लोग के लिए तो नुकसान हुआ। तो किसी के लिए कोई चीज़ जो है वो प्रॉफिट होता है तो किसी चीज़ किसी के लिए ये नुकसान होता है। तो इसके लिए ये Development था, तो इसके लिए किसी के लिए ये डिस्ट्रक्टिव है। तो अब नीचे देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया गया, तो इसका आंसर करना है आप लोग को। Who are the people who benefited and who did not. देखिए सेम क्वेश्चन पूछ दिया कि कौन सा आदमी जो है जिसके लिए ये बेनिफिटेड है, सही है, बेनिफिटेड है, लाभ हुआ है, और किन लोगों को नहीं। तो यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनको तो ज़रूर बेनिफिट नहीं हुआ है, लेकिन जिसको ये काम दिया गया था, जिसको ये काम सौंपा गया था, उसके लिए तो ये बेनिफिटेड है क्योंकि वो तो अपना काम कर लिया।
What should be the development goal for this country? Second question, what can be some of the development goal for your village, town और लोकेलिटी। तो ये लोग आप, ये जो क्वेश्चन है आप खुद को खुद से इमेजिन करके इसका आंसर आप लोग को करना है। तो आप लोग इसका आंसर करके आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में भी भेज सकते हैं। नीचे एक एक्टिविटी दिया गया है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा अगर मन है तो। वैसे ये एक्टिविटी उतना ज़रूरी नहीं है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। वैसे अगर हाँ, बोर्ड का एग्ज़ाम देना है तो वो एक्टिविटी पढ़ लीजिएगा, क्यों एक भी लाइन छोड़ना, ज़्यादा है नहीं, चार लाइन है तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब आगे हम लोग को पढ़ना है how to compare different countries और स्टेट। कैसे हम लोग अलग अलग कंट्री को, अलग अलग स्टेट को कंपेयर करते हैं। You might ask if development can mean different things, how come some countries are general generally called developed and other are developed. देखिए क्या कहने का मतलब है कि कैसे हम लोग कोई भी कंट्री को कह देते हैं, जैसे कि बहुत सारे कंट्री, तो कोई कोई कंट्री को हम लोग कह देते हैं कि ये डेवलप्ड है, कोई कोई कंट्री कह देते हैं कि अंडर डेवलप्ड है, डेवलप्ड है मतलब कि कोई विकसित है, कोई विकसित नहीं है, कोई विकसित हो रहा है। तो ये किस बेसिस पे हम लोग कहते हैं। तो अभी हम लोग इसको देखने से पहले एक दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं, दूसरा क्वेश्चन को पहले देख लेते हैं। When we compare different things they could have similarities as well as difference. देखिए कोई भी चीज़ को अगर हम लोग कंपेयर करते हैं तो उसमें बहुत सारे चीज़ जो है वो सिमिलर रहता है, बहुत सारे चीज़ जो है वो भिन्न रहता है, अलग रहता है। Which aspects do we use to compare them, तो हम लोग किस आस्पेक्ट पे हम लोग कोई भी चीज़ को कंपेयर करते हैं। तो पहले ये क्वेश्चन को ही हम लोग पढ़ लेते हैं। Let us look at the student in the class itself, how do we compare different student. देखिए आप अपने क्लास का ही एक एग्जांपल ले लीजिए कि अलग अलग स्टूडेंट है, ठीक है। They differ in their height, health, talent, और जितना भी छोड़िए इसको आप लोग एक सिंपल देखिए, आप अपने ही क्लास को लेकर के देखिए, अपने ही क्लास का एक एग्जाम्पल लेकर के देखिए कि आपकी क्लास में मान लीजिए थर्टी फोर्टी स्टूडेंट है, तो क्या सब जो है पढ़ने में तेज़ है, सबका माइंड जो एक जैसा वर्क करता है, क्या सब बच्चे जो है वो सारे क्वेश्चन का आंसर करते हैं? देखिए क्या सबका हाइट सेम है, सबका हेल्थ जो है सेम है, सबका टैलेंट जो है सेम है, ऐसा नहीं ना होता है। देखिए कुछ लोग जो है वो पढ़ने में बहुत तेज़ होगा, कुछ लोग जो है वो कबड्डी में तेज़ होगा, कुछ लोग जो है क्रिकेट में तेज़ होगा, कुछ लोग जो है वो फ्रेंडशिप करने में तेज़ होगा, गॉसिप करने में तेज़ होगा। तो अलग अलग स्टूडेंट जो है वो अलग अलग चीज़ में तेज़ होता है। आ, तो उसका मतलब कि वो फिर उस चीज़ को कंपेयर कैसे किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि अभी कोई मैच होने वाला है, तो मैच होने वाला है तो हम लोग पढ़ने वाले बच्चे को तेज़, जो भी बच्चे तेज़ है पढ़ने में उसको तो नहीं लेंगे, जो मैच में तेज़ है, जो जिसको मैच अच्छे से खेलना आता है तो हम लोग उसको लेंगे। तो मतलब आप लोग को समझ आ रहे हैं कि हम क्या कहना चाह रहे हैं कि देखिए हर अपने क्लास का एक एक तो बढ़िया एग्जाम्पल लिया गया अपने क्लास का, इसलिए बोलते हैं NCERT बुक को अच्छे से पढ़िए। NCERT बुक में बिल्कुल आपके साथ जो हो रहा है, आपके साथ जो हो रहा है बिल्कुल वही एग्जाम्पल दिया जाता है। एकदम बच्चे लोग को समझाने के लिए बिल्कुल सही बुक है, बच्चे लोग को समझाने के लिए बिल्कुल सही एग्जाम्पल दिया जाता है। तो आप अपने क्लास का ही एग्जाम्पल जैसे हम लोग ले सकते हैं। तो देखिए वहाँ पे सब बच्चे जो भिन्न है, सबका हाइट अलग है, किसी का दिमाग बहुत तेज़ है, किसी का दिमाग बहुत कमज़ोर होता है, कोई पढ़ने में तेज़ तो कोई गेम में तेज़। तो जिस चीज़ जो चीज़ का हम लोग को जैसे गेम के लिए बच्चे चाहिए तो हम लोग गेम में कंपेयर करेंगे। अगर हम लोग को क्विज़ करवाना है या फिर पढ़ने बहुत सारे स्कूल से क्विज़ होने वाला है तो टॉप फाइव स्टूडेंट को सेलेक्ट करना है तो जो क्रिकेट में तेज़ है उसको तो नहीं चूज़ करेंगे, जो पढ़ने में एक्चुअल में जो तेज़ है उसको चूज़ करेंगे। तो वो डिपेंड करता है कि किस किस फील्ड में हम लोग चूज़ कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं। सेम यही चीज़ जो है वो कंट्री का भी कंपेयर करने में यूज़ किया जाता है। अब देखिए कैसे, अब हम लोग यहाँ पे आगे एग्जांपल देखेंगे तो अच्छे से समझ आ जाएगा। देखिए को कौन से कंट्री को डेवलप माना जाता है, कौन से कंट्री को अंडर डेवलप माना जाता है, यही अभी हम लोग ऊपर देखे थे। तो अब ये एग्जांपल देखें हम लोग अपने क्लासरूम वाला, तो इस इससे कंपेयर करने में, इससे समझने में आसानी होगा। इसीलिए हम लोग पहले दूसरा एग्जांपल अपने जो डेली लाइफ में होता है वैसा एग्जांपल लिए। देखिए बोले ना NCERT बुक बहुत ही खूबसूरत है। पहले हम लोग को समझाया गया अपना डेली लाइफ का एग्जांपल लेकर के, अब इसको कंट्री के बारे में बताया गया है। देखिए अब आगे हम लोग समझते हैं। देखिए जो अपना जो भी कंट्री का जो आय होता है, जो इनकम होता है, उसके बेसिस पे कोई भी कंट्री को डेवलप या अंडर डेवलप माना जाता है। तो जो कंट्री का आय जो सबसे ज़्यादा, आय सबसे ज़्यादा कहने का मतलब क्या है कि देखिए कोई भी जो भी मानव है जिसका जो भी आवश्यकता का जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट थिंग्स जो भी है, तो वो अधिक पैसे में वो उस चीज़ को ख़रीद रहा है और वो सब चीज़ खरीद पा रहा है, ठीक है। तो उसके पास मतलब कि बहुत सारे पैसा है तभी वो सब चीज़ खरीद पा रहा है। उसके पास आय जो है वो बहुत ज़्यादा है, इन इनकम जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस इस बेसिस पे हम लोग कोई भी कंट्री का जो है वो Development या अंडर Development है उस उस बेसिस पे हम लोग कंपेयर करते हैं। तो ये इनकम है क्या, कोई भी कंट्री का इनकम क्या होता है, पहले ये समझेंगे तभी हम लोग को समझ आएगा। तो कोई भी कंट्री का इनकम क्या है कि किसी भी देश का जो आय होता है वो जितना भी निवासी कंट्री में जितना भी रहने वाले लोग हैं वो सबका आय जितना भी, जैसे एक कंट्री में मान लीजिए सौ लोग रह रहे हैं तो सौ लोग रह रहे हैं तो वो पूरे जो सौ लोग का आय कितना है वो टोटल आय को हम लोग बोलते हैं कंट्री का इनकम, ठीक है, इनकम ऑफ द कंट्री. देखिए however however for comparison between countries total income is not such an useful measure. देखिए तो क्या ये ये जो एग्जांपल है जो इनकम है इससे कंपेयर करना किसी भी कंट्री को कि डेवलप्ड है या अंडर डेवलप्ड है, क्या ये सही है? मे बी नहीं सही है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दूंगी तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। जैसे देख लीजिए कोई भी कंट्री जो है, आ, कोई भी कंट्री में एक दो कंट्री का एग्जांपल ले लेते हैं। एक कंट्री में हंड्रेड परसेंट रह रहा है और एक कंट्री में ट्वेंटी परसेंट रह रहा है, और हंड्रेड परसेंट जिस कंट्री में रह रहा है उसका कुल आय जो है वो हंड्रेड है, और जिस कंट्री में ट्वेंटी परसेंट रह रहा है उसका कुल आय जो है वो नाइन्टी रुपीज़ है, और जिसमें हंड्रेड परसेंट उसमें हंड्रेड रुपीज़। तो बताइए कौन सा कंट्री ज़्यादा डेवलप्ड हुआ? उसमें हंड्रेड है, इनकम हंड्रेड है, कंट्री इनकम हंड्रेड है, इसमें नाइन्टी ही है, बट इसमें पर्सन जो है वो बहुत कम है, तो इनकम ज़्यादा इस कंट्री का हुआ, इस बेसिस पे कंपेयर करते हैं तो। देखिए तो ये जो है वो सही चीज़ नहीं है कि हम लोग टोटल कंट्री का इनकम से कंपेयर करें कोई भी कंट्री को। तो किस चीज़ से कंपेयर करेंगे वो आगे पढ़ते हैं तो समझ आ जाएगा।
Since countries have different population, अलग अलग पॉपुलेशन रहता है, तो कंपेयर करना जो है वो total, total income of country से बहुत ही डिफ़िकल्ट है, मतलब उससे एक्चुअल कंट्रोल, एक्चुअल जो है कंपेयर नहीं हो सकता। जस्ट अभी हम लोग एक एग्जांपल लिए, उसे आप लोग को समझ आ ही गया होगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। Comparing total income will not tell us what an average person is likely to earn. Are people in one country better off than others in different country. देखिए जैसे uh, जिसमें सौ परसेंट था और जिसका टोटल इनकम सौ था, तो देखिए उसमें टोटल पर्सन को कितना टेन टेन रुपीज़ पड़ा, ठीक है। और अगर सॉरी जिसमें जिस कंट्री में सौ परसेंट था और जिसका टोटल इनकम सौ था, तो हर एक पर्सन पे एक एक रुपीज़ पड़ा। और हम लोग दूसरा एग्जांपल लिए थे जिस कंट्री में ट्वेंटी परसेंट था लेकिन जिसका टोटल इनकम नाइन्टी था, तो उसमें उससे ज़्यादा पड़ा, ठीक है। तो हम इससे क्या समझ आता है कि देखिए आय किस में ज़्यादा हुआ, पर हेड, पर हेड आय किसका ज़्यादा हुआ, जिस कंट्री में ट्वेंटी परसेंट ही रह रहा था, और जिस कंट्री में हंड्रेड परसेंट लेकिन इनकम आय ज़्यादा है, लेकिन वो इनकम आय ज़्यादा है लेकिन वो कंट्री ज़्यादा डेवलप नहीं कहलाएगा। आप लोग समझ रहे हैं ना कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। अगर नहीं समझ आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं इसका सेपरेट सेशन बना दूँगी। तो हम लोग कंपेयर किस चीज़ से करेंगे, तो एवरेज इनकम से कंपेयर किया जाता है। एवरेज इनकम क्या होता है, तो इसको अच्छे से, एवरेज इनकम को हिंदी में बोलते हैं औसत आय। औसत आय से फिर हम लोग तुलना करते हैं। देखिए टोटल कंट्री, जो कंट्री है उसमें जो टोटल जनसंख्या, जनसंख्या मतलब पॉपुलेशन जितना है उसको हम लोग डिवाइड कर देंगे टोटल जितना भी इनकम है उससे, तो वो जो निकलेगा आंसर उसको बोलते हैं एवरेज इनकम या फिर औसत आय। उसी को बोलते हैं per capita income, per capita income या फिर प्रति व्यक्ति आय। तो फिर प्रति व्यक्ति आय निकाल करके हम लोग कंपेयर कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए, देखिए जो अभी हम लोग ऊपर पढ़े एवरेज इनकम, ये सब जो भी हम लोग ऊपर पढ़े उसका एक एग्जांपल यहाँ 2006 का लिया गया है, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, चार पांच लाइन है, इसको पढ़ लीजिएगा, कुछ है नहीं, बस जो ऊपर पढ़े उसी का एग्जाम्पल है। अब आगे एवरेज इनकम, एवरेज इनकम जो है वो बिल्कुल सही चीज़ है, यूज़फुल थिंग्स है कोई भी कंट्री को कंपेयर करने के लिए। यहाँ पे देखिए दो कंट्री का एग्जाम्पल लिया गया है, country A and country B. अब देखिए ये दोनों देखने के बाद कुछ लोग को लग रहा होगा कि हम कंट्री बी के फिफ्थ मेंबर जो है वो रहते हैं, कुछ लोग को लग रहा होगा कि हम कंट्री ए में रहते हैं। देखिए कंट्री ए में जो लोग रहते हैं वो लोग ना ज़्यादा अमीर ना ज़्यादा गरीब है, लेकिन कंट्री बी के बी में जो लोग हैं मैक्सिमम लोग जो है वो गरीब है, लेकिन फिफ्थ पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा अमीर है। तो यहाँ एग्जाम्पल देखने के बाद कुछ लोग को लग रहा होगा कि हम कंट्री बी के फिफ्थ रहते, कुछ लोग को लग रहा होगा कि हम कंट्री ए में रहते हैं, क्योंकि वहाँ के लोग ना ज़्यादा अमीर हैं ना ज़्यादा गरीब हैं। Hence will average income is useful as consumption. देखिए comparison it does does tell us how this income is distributed among people. क्या कह रहा है कि एवरेज इनकम जो है वो कंपैरिजन करने के लिए बिल्कुल सही चीज़ है, क्योंकि एवरेज इनकम से पता चल जाता है कि पर हेड कितना uh, uh, कोई भी व्यक्ति जो है वो कमा रहा है पर हेड।
अब आगे बढ़ते जैसे कि यहाँ पे देखिए जो गरीब लोग हैं, countries with no rich and no poor, जो, आ, जो कंट्री ना ज़्यादा अमीर है ना ज़्यादा गरीब है। We made the chairs and we use them, हम लोगों ने कुर्सी बनाया और हम लोग उसका यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए countries with rich and poor, जो कंट्री में अमीर और गरीब दोनों टाइप के लोग रह रहे हैं। जैसे कि कंट्री बी में देखिए, कंट्री बी में अमीर फिफ्थ पर्सन जो बहुत अमीर है, बाकी जो पर्सन है बहुत गरीब है। और कंट्री ए में क्या था कि सब पर्सन जो है लगभग ना अमीर ना ज़्यादा गरीब थे। तो ये जो देखिए सेकंड का एग्जाम्पल जो है उसका दिया गया है कि country with rich and poor, we made the chairs and took them. देखिए हम लोगों ने चेयर बनाया है लेकिन अपने लिए नहीं, इसके लिए। देखिए यहाँ पे दो चेयर पे चार लोग एडजस्ट है, यहाँ पे चार चेयर पे ये अकेला एडजस्ट है। तो ये, ये लोगों ने चेयर बनाया है लेकिन अपने लिए नहीं, इसके लिए बनाया है। अब आगे देखिए छः क्वेश्चन दिया हुआ है, आप लोग इसका आंसर करके टेलीग्राम पे भेज सकते हैं। तो आप लोग इसका आंसर करिएगा और जितना मैं पढ़ाई हूँ उसको रीड तो आप लोग को ज़रूर से ज़रूर करना है, रीड करना आवश्यक है। मेरे पढ़ाने से ज़्यादा फ्रूटफुल आपको रहेगा खुद से रीड करना बुक को। तो खुद से बुक रीड करना तो आप लोग कभी भी छोड़िएगा नहीं, आप लोग रीड ज़रूर करिएगा। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे income and other criteria. Thanks, please like, share and subscribe. Bye bye.